जब आपसे कोई पूछता है कि भारत के सबसे धन्वान इंसान के नाम बतावाब तो आपका जवाब यहीं होगा कि मुकैश अंबानी, रतन टाटा या गोतम अदानी ऐसे और भी कई नाम आप लेंगे हैं है ना क्योंकि हमें लगता है कि यह आदमी ही देश के धन्वान आद पती बनी है तो इसके नाम क्यों नहीं लेते हम क्योंकि हमें उन महिलाओं के बारे में पता ही नहीं है तो आज के इस वीडियो में हम हमारे भारत की जो दस सबसे धन्वान महिलाए है उस बारे में आपको बताएंगे कि कौन-कौन महिलाए इसमें शामिल है वो क्या बिजन अब इंडिया में भी cryptocurrency legal है तो आप भी इसमें invest करना चाहेंगे वेसे तो कहीं प्लेट हो में cryptocurrency sell और buy करने के लिए लेकिन coins with scuba rep one of the best है Android और iOS दोनों user के लिए इस app में आप 100 से भी ज्याद़ cryptocurrency buy और sell कर सकते है और बहुत ही आसानी से जिसमें bitcoin, lithium, light coin सब cryptocurrency शामिल है और minimum 100 bitcoin भी आप एक क्लिक में खरीच सकते है आज एक bitcoin 44 रुपे के अंसपास है लेकिन इस app से अब 100 रुपे में bitcoin का थोड़ा से हिस्सा खरीच सकते है और इस current coins with scuba rep के साथ 11 महिनों के अंदर 30 लाग से ज्यादा customer जूड़ चुके है क्योंकि इस app के blog को पढ़गर आप यह तया कर सकते है कि कौन्सी cryptocurrency में आप invest करें अगर आप चाहते है इसमें invest करना तो निचे description में link दिया है इस app का वहाँ से download करें और sign up करने के साथ ही आपको 50 रुपे का bitcoin फ्रेम मिलेगा इसमें deposit और withdrawal भी instant है इन्वेस्ट करने के लिए आपको सिर्फ KYC करना है तो download करें और sign up करें औ उसकी YouTube channel के link भी मैंने नीचे दी है उस पर click करके आप ज्यादा जान सकते है भारत की सबसे अमीर महिलाओं में नंबर 10 पर है फालगुनी नायर इस लिस्ट में 10 नंबर पर है self-made फालगुनी नायर जिन्होंने अपने दम पर पैसों का ढहर लगा दिया फालगुनी नायर ज उन्होंने ना सिर्फ beauty product की जरूरत को जाना बलके उसे ही अपना business बना दिया और बात करें आज उनकी जो समपति है उसकी तो फालगुनी नायर के net worth 5,410 करोड रूपे है आज नंबर 9 पर है एक साथ दो महिला है अनु आगा और महर पदमजी चानकर बड़ा आश्चरी होगा आपको के अनु आगा और महर पदमजी मा और बेटी है और इस मा बेटी की सफल जोड़ी ने अपना एक अलगी मुका मासिल किया है यानि मा बेटी की ये जोड़ी सभी महिल के लिए प्रहराणा का एक स्त्रोत है कर रहा उन्यिसो就可以 से अनु आगा और महर पदमजी थर्म कपनिय को चला रही है अनु आगा थर्म gest लीमिटंड कंपने की पूर्व चयर पर्शन थे और उनकी बेटी मेहर पद्मजी भरतमान चेयर पर्षन है इस कंपनी की और ये दोनों सोशल वर्क यानि सामाजिक कामकाज में भी काफी आगे होती है तो इन दोनों की कंपाइंड नेट वर्थ 5,850 करोड रुपए है इस कारण ये मा बेटी की जोड़ी सबसे अमीर भारते महिलाओ की लिस्ट में नौवे नंबर पर है नंबर आट पर है मलिका सीरायो आमिन मलिका सीरायो आमिन एलंबिक लिमिटेड की एक्जेक्यूटिव डिरेक्टर, CEO और MD यानि मैनेजिंग डिरेक्टर है मलिका एक नहीं बलकि कहीं बिजनेस संभालती है अलंबिक ग्रूप की स्थापना साल 1907 में ह हुई थी और इसका मुख्यालाई गुजरात के वडुदरा में है बहु प्रतिबाशाली मलिका का नाम सीरा इन्वेस्टमेंट लिमिटेड के बॉड में भी शामिल है इसके अलावा शेर्नो लिमिटेड आवरन टेक्स्टाइल लिमिटेड और सीरा हेल्थ केर लिमिटेड इसके ही हिस्से में है उनकी कुल संपती आज यानि 2021 में 7570 करोड रुपे है जिस कारण मलिका का नाम आठवे नंबर पर आता है नंबर साथ पर है रेनो मुझाल रेनो मुझाल हीरो फिन कॉर्प की मैनेजिंग डारेक्टर है रेनो मुझाल के एक साल की कमाई 8,690 करोड इसी बिल के बोड में एक निर्देशक के रूप में भी काम करती है तथा हीरो मोटो कॉर्प की पूर्व कारीकारी निर्देशक है रेनो मुझाल बिजनेस के साथ चाथ अक्सर महिला सशक्तिकरन प्रोजेक्ट पर भी काम करती रहती है और सबसे अमीर भारतियों महिलाओं में रेनो मुझाल आज सांत्वे नंबर पर है नंबर चे पर है जैसरी उल्लाल जैसरी उल्लाल का जन्म 27 मार्श 1908 में हुआ था जैसरी एक अमेरिकी अरबपती महीला है जैसरी एरिस्टा नेटवर्ग की प्रेशिडेंट और सीओ है और अरबपती बिजनेस उमन है चो आज ऐक यहे आज सठवे नंबर पर है नंबर पांच पर है राधा वैंबू रादा वैंबू एक मिलिएनरी अरबपती भारति बिजनेस उमन है राधा वैंबू जोहो कॉर्परेशन जो वेंबु ने भारती प्रोध्योगे की संस्थान यानि IIT मदरस से शिक्षा और डिग्री आसिल की थी जोह कॉर्परेशन उनके भाई श्रीगर वेंबु जवरा स्थापित किया गया था जिनों ने साल 1994 में एड़वेटनेट के रूप में व्यवसाय शुरू किया था राधा वेंबु इस कम्पनी के बहु संके खिस्सेदारी की मालिक है और कॉपर्स फाउंडेशन के निर्देशिक भी है असल में राधा वेंबु खुद को लायम लाइट से दूर रखती है आज राधा वेंबु भारत के चैन्ने में रहती है और वेंबु की कोल संपती 11,590 क रूपे है जिसके साथ सबसे अमिर भारती महिलाओ की लिस्ट में वेंबु पांचवे नंबर पर आती है नंबर चार पर है निलिमा मोटा पत्री निलिमा मोटा पत्री भारत की फेमस डिविस लेबोरेटरिस की डिरेक्टर है इसके अलावा डिविस को चोड़ कर 10 ऐसी कोड में भी निलिमा का नाम शामिल है डिविस लेबोरेटरिस चोप पहली बार डिवी के रिचर्स सेंटर के रूप में साल 1990 में स्थापित किया गया था इस कमपनी में शुरू में API और मध्धिवर्ति निर्मान के लिए वानिजिक प्रक्रियाओ को विक्सित करना शुरू किया डिविस रिचर्स सेंटर ने साल 1994 में डिविस लेबोरेटरिस लिमिटेड का नाम बदल कर API कर दिया था इसके बाद कमपनी ने साल 1995 में तेलंगाना के चोटपल में अपनी पहली विनिर्मान सुविधा स्थापित की फिर साल 2002 में कमपनी की दूसरी विनिर्मान सुवि इस प्रकार से नीलिमा के प्रिश्रम के फल्चोरुप वर्तमान समय में भारत की सबसे अमीर महिलाओं में चोथे नंबर पर आती है। वैसे यह कंपनी लीना के दादा ने शुरू की थी। की मालिक है। इसलिए लीना गांती तीवारी भारती धन्वान महिलाओं में तीसरे नंबर पर आती है। नंबर दो पर है किरन मजुमदार शो। उत्पादको के अच्छी तरह से संतुलेन व्यापार, पोटफोलियो तथा मदुमे, कैंसर विज्ञान और आत्मा प्रतिरोत बिमारियों पर कैंद्रिच छोथ किया। उनके साथ इन्होंने बायोकोन को एक ओद्धोगी की इंजाइमों की निर्मान कमपनी से विक्सित कर पूरी तरह से एकी कुरूत जैविक दवा कमपनी बनाई। उन्होंने दो सहाए कमपनीों की भी स्थापना की जिसमें साल 1994 में सिंजिन और साल 2000 में कलेनी जीन कमपनी। अपनी मेहनेत और लगन की वज़े से आज वे 3 बिलियन अमरिके डॉलर की मालिक हैं। इस कारण कीरन मजुमदर शो भारत की सबसे अमीर महिलाओं की लेस्ट में दूसरे नमबर पराती है। और भारत की सबसे धन्वान महिला है रोष्णी नाडर मलोतरा। रोष्णी नाडर HCL Technology की छेर परसन है जिन्होंने अपने पिता के बिजनेस को एक नए मुकाम तक पहुचाने का काम किया है। उनकी नेट वर्थ 24,850 क्रोड रुपे है। और इतना ही नहीं साल 2020 में रोष्णी का नाम फॉप्स की रिपोर्ट में दुनिया की 100 पावरफुल महिलाओं की लिस्ट में 55 पे नमबर पर रखा गया था। यह पहली भारती महिला है जो एक लिस्टेड आईटी कंपनी चलाती है। रोष्णी नाडर मलोत्रा, HCL Enterprise की कारी-कारी निर्दिशिका और CEO है। वहाँ HCL के संस्थापग, सिव नाडर की एक मात्र संतान है। और IAFL की 2019 की लिस्ट के अनुसार, रोष्णी नाडर भारत की सबसे अमिर महिला है। रोष्णी नाडर HCL Corporation की CEO बनने से पहले, सिव नाडर फाउंडेशन का ट्रस्ट्री के रूप में काम करती थी। जो चनने के स्री सिव सुब्रमानियम नाडर कोलेजोप एंजिनिरिंग को चलाता है। तो ये थी भारत की 10 सबसे धन्वान महिला है। उम्मिद है कि आपको गुछ जानने को मिला होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेर जरूर करे। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको इस तरह के इंफोमेटिव वीडियो देखना पसंद है। तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी नई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए इस बेल आइकन को भी जरूर दबाएं।